आपको बचपन से बताया जा रहा है अगर आपको हेल्दी रहना है तो आपको ये सारी चीज़ें Avoid करनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो को हम चार पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला, जो आपको बचपन से बोला गया उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो आपको Avoid करनी चाहिए एज़ पर दी समाज, उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। दूसरा, क्या वो ज़रूरी है Avoid करना। तीसरा, एक्चुअली में हमें क्या Avoid करना चाहिए। एंड चौथा, हमें एक्चुअली में करना क्या चाहिए। ये चार चीज़ें समझ जाओगे तो हेल्दी खाना आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें बचपन से लेकर अभी तक कुछ चीज़ें बताई गई हैं। सबसे पहले बोला गया है मीठी चीज़ें, ice cream, biscuit, chocolate, cake नहीं खाना है, बंद कर दो, मत खाओ, बुरी है हमारे लिए। दूसरी, तली हुई चीज़ें, समोसा, पकौड़ी, कचौड़ी बुरी हैं, नहीं खानी चाहिए, बहुत बुरा होता है हमारे लिए, इसको हमें Avoid करना चाहिए। तीसरा, मैदा आंतों में जाकर चिपक जाता है, नहीं खाना चाहिए, मैदे से बनी हुई कोई भी चीज़ नहीं खानी चाहिए, हमारे लिए बहुत बुरा होता है। चौथा, प्रोसेस्ड फूड आइटम, चीनी प्रोसेस्ड है, नहीं खानी चाहिए। वाइट ब्रेड प्रोसेस्ड है, नहीं खाना चाहिए, नहीं खाना चाहिए, बिल्कुल नहीं। तो क्या इन सभी चीज़ों को सच में हमें Avoid करना चाहिए? आइए समझते हैं। मान लीजिए आपके पास ये एक गाड़ी है और ये गाड़ी पेट्रोल से चलती है, तो आप इसमें पेट्रोल डालोगे, लॉजिकल है। बट अगर आप इसमें केरोसिन या डीजल डालोगे तो ये गाड़ी ख़राब हो जाएगी, नहीं चलेगी। अब आप सिर्फ ऐसा सोचो कि अगर मैं अपनी गाड़ी के अंदर केरोसिन या डीजल नहीं डालूंगा या डालूंगी तो क्या आपकी गाड़ी ऐसे चलने लगेगी? नहीं चलेगी, because इसको चलाने के लिए इसमें पेट्रोल भी डालना पड़ेगा। आप समझ रहे हो ना मेरी बात को? तो आप जो भी चीज़ें सोच रहे हो कि मुझे इसे Avoid करना है, Avoid करना है, नहीं डालना है, मान लो कि वो आप नहीं डाल रहे हो अपनी बॉडी के अंदर, मीठी चीज़ें नहीं डाल रहे हो, मैदे वाली चीज़ें नहीं डाल रहे हो, फ्राइड फूड नहीं डाल रहे हो, मतलब प्रोसेस्ड फूड भी नहीं डाल रहे हो, तो क्या इससे आपकी गाड़ी चलेगी? मतलब क्या आपकी बॉडी सही तरह से काम करेगी? आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी? नहीं रहेगी, because आपकी बॉडी को सही तरह से काम करने के लिए उसको सही खाना भी देना पड़ेगा। ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। अगर आपको अपने आप को हेल्दी रखना है तो आपकी बॉडी को जो चाहिए, carbohydrate, protein, fats, vitamins, minerals, water, सारी चीज़ें आपको उसको सही मात्रा में देनी पड़ेंगी। अवॉइडिंग में हमने जो भी चीज़ें बात की हैं, जैसे फ्राइड फूड, मैदा वाली चीज़ें, मीठी चीज़ें, प्रोसेस्ड फूड, हम इन सभी चीज़ों को आइए एक एक करके समझते हैं। मीठी चीज़ों को हमने बुरा क्यों माना है पता है? क्योंकि मीठी चीज़ों में कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं और हम उसे ओवर कंज्यूम कर लेते हैं। बट अगर आपने अपनी बॉडी को सारी चीज़ें दी हुई हैं और एक छोटा सा मिठाई का टुकड़ा खा लेते हैं और वो आपकी कैलोरी बजट में आ रहा है, तो वो आपके लिए बुरी नहीं है, आप उसको खा सकते हैं। बट अगर आपको मिठाइयाँ पसंद है और उसके नाम पे आप पूरे डब्बे खा जा रहे हैं तो ये आपके लिए बुरा है। सेम इसी तरह अगर हम फ्राइड फूड के बारे में बात करें तो जैसे कि समोसा मेरा फेवरेट है, तो अगर मेरे हफ्ते के सारे मील सही जा रहे हैं और हमने हफ्ते में एक से दो समोसा खा भी लिया तो वो हमारे लिए बुरा नहीं है। बट अगर मैं रोज़ समोसा खाऊं, रोज़ तली हुई चीज़ें खाऊं तो ये हमारे लिए बुरा होगा।
सेम मैदा, मैदा हमारा गेहूं से बनता है। हमारे गेहूं में से जब हम फाइबर को निकाल लेते हैं तो वो जो पाउडर बचता है उसी को हम मैदा कहते हैं। मैदे और आटे में फ़र्क बस इतना होता है कि आटे में हमारा फाइबर होता है और मैदे में फाइबर नहीं होता है। तो आप मैदा खाओ, मान लो कि आप मैगी खा रहे हो, बट उसके साथ में आपको सब्जी ऐड कर दो, दो अंडे ऐड कर दो, पनीर ऐड कर दो, मतलब ऐसी चीज़ें ऐड कर दो जिसमें फाइबर हो, तो ये हमारी कंप्लीट मील हो जाएगी। जो चीज़ें मैदे में मिसिंग है हम उसे ऐड भी तो कर सकते हैं ना। और हाँ, मैदा हमारी आंतों में जाकर चिपकता नहीं है। आप खाने को जिस फॉर्म में खाते हैं वो खाना हमारी आंतों तक वैसे ही नहीं पहुंच जाता है। खाना आपकी आंतों तक जाते जाते एकदम लिक्विड फॉर्म में हो जाता है, तो वो आपकी आंतों में चिपकता नहीं है। बट अगर आप मैदा बहुत ज़्यादा खा रहे हो और उसके साथ में आप फाइबर वाली चीज़ें नहीं खा रहे हो, ऐड नहीं कर रहे हो, तो वो आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या दे सकता है। बट आपको कॉन्स्टिपेशन क्यों आ रहा है? मैदे की वजह से नहीं आ रहा है, वो फाइबर की कमी की वजह से हो रहा है। तो आप इन सभी चीज़ों को अगर सही तरह से यूज़ करते हो तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बुरी नहीं हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो पब्लिकली सबको पता है कि ये हमारे लिए बुरी होती हैं, जैसे अल्कोहल, गुटखा, तंबाकू, सिगरेट। हमें इन सभी चीज़ों को सच में Avoid करना चाहिए। अगर आप अल्कोहल पीते हो, स्मोकिंग करते हो और आप सोचते हो कि मैं मैदा नहीं खाऊंगा, मीठी चीज़ें नहीं खाऊंगा, चीनी नहीं खाऊंगा, मतलब प्रोसेस्ड फूड भी नहीं खाऊंगा और आप हेल्दी रह लोगे, तो ऐसा नहीं होगा। तो अगर आपको हेल्दी रहना है तो आपको एक बैलेंस मील लेनी होगी, साथ में आपको अल्कोहल, तंबाकू, गुटखा, सिगरेट इन सभी चीज़ों से दूर रहना होगा और आपको सात से आठ घंटे की एक अच्छी नींद लेनी होगी। तीस से पैंतीस मिनट तक आपको वर्कआउट करना होगा और आपको अपने हिसाब से थ्री टू फाइव लीटर पानी भी पीना होगा। क्या नहीं करना है उससे ज़्यादा फोकस करो कि क्या करना है। तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and peace out.